गोंडा की ज्योति चौरसिया बनी एस.डी.एम। ज्योति चौरसिया का गोंडा पहुँचने पर जालीदार स्वागत ढोल नगाड़ों के साथ किया गया। बेटी ने अपने मां बाप के साथ गोंडा जिले का भी नाम रोशन किया। पिता की छोटी सी पान की दुकान है गोंडा में गुरु नानक चौराहे पर। ज्योति चौरसिया ने बताया कि माता पिता भाई बहन का सबसे ज्यादा प्यार और सपोर्ट मिला।
कहते हैं प्रतिभा किसी की मोहताज नहीं होती है, वो आज जनपद गोंडा में देखने को मिल रहा है। बेटी ने अच्छा मुकाम हासिल किया है, बाप को इतना खुशी है कि हद से ज़्यादा। हम जानने की कोशिश करेंगे, एक यहाँ ज्योति चौरसिया हैं जो पीसीएस में इक्कीसवां रैंक हासिल करके गोंडा पहुँची हैं। बड़ा जोरदार स्वागत हुआ है ढोल नगारों के साथ और फूल माला से नवाजा गया है। हम जानने की कोशिश करते हैं तक मुकाम कैसा रहा, किस तरह से यहाँ तक पहुँची और कहाँ तक पढ़ाई की और कहाँ से शुरुआत किया। परिचय दी।
धन्यवाद सर। अ, सर मेरा नाम ज्योति चौरसिया है और मैंने यूपीएससी यूपी पीसीएस 2022 में इक्कीसवीं रैंक हासिल करके एस.डीएम पद पे अपना चयन लिया है। और मेरी प्रारंभिक शिक्षा सर गोंडा से ही हुई है। C M S school C M S school से मैंने अपना टेंथ तक किया है। ट्वेल्थ के लिए ट्वेल्थ के लिए सर मैंने जी जी आई सी गोंडा गोंडा से किया मैंने। और ग्रेजुएशन में सर अपना बीएससी मैंने श्री रघुकुल महिला विद्यापीठ से किया है। ग्रेजुएशन के बाद से ही सर मैंने तैयारी शुरू की अपनी। तैयारी के लिए सर मैंने मैं लखनऊ गई। लखनऊ में एक स्थायी जो स्थानीय संस्थान है वहाँ पे इनरोल किया खुद को। और अपने बेसिक जो किताबें होती हैं, बेसिक जो उसकी पढ़ाई होती है कंप्लीट करने के बाद सेल्फ स्टडी शुरू की लाइब्रेरी में रह के। और उसके बाद से सर उसी ड्यूरेशन में मैंने अपना एमए किया सोशियोलॉजी से। और साथ ही मैंने अभी हाल ही में B R D P G Deoria से अपने बीएड शुरू कर किया था। और अब तक का ये मेरा सर छठवां अटैम्प्ट था। इसके पहले मैंने कोई आ, आ, मेरा मेंस नहीं दिया, प्री नहीं क्वालिफाई हुआ। हाँ, आर ओ मेंस दिया था मैंने जो समीक्षा अधिकारी का होता है, लेकिन उसमें भी असफ, असफल ही रही मैं। ये मेरा छठा अटैम्प्ट था। इसी साल इसी बार में ही मेरा प्री निकला, मेंस भी मेंस तक पहुंची, मेंस भी क्वालिफाई हुआ, इंटरव्यू तक गई और यहाँ पे भी चयन हो गया मेरा यहाँ से।
आपका पारिवारिक सपोर्ट कैसा रहा, किसको ज़्यादातर श्रेय देना चाहेंगे पूरा परिवार को? आपका परिवार किस तरह से मतलब सपोर्ट करता था?
आप देख सकते हैं इतनी लंबी जर्नी है तो इसका मतलब ये है कि परिवार ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है। मेरे ऊपर कोई मेंटल प्रेशर नहीं था। जैसे कि इतनी लंबी जर्नी में एक लड़की को शादी के भी प्रेशर, सामाजिक प्रेशर, कुछ ऐसा नहीं था। इन्होंने मुझ तक आने ही नहीं दिया। इनका बस ये था कि अगर तुम्हें बनना है, तुम कर रही हो तो हम साथ हैं, जिस दिन तुम हार मानोगी हम भी हार मान जाएंगे।
और इस फील्ड में आने के लिए कैसे पत, आपको प्रेरणा मिली, कैसे वो हुआ, अपने अंदर जानकारी हुई कि किस तरह से इस फील्ड में आए और लोगों की किस तरह सेवा की जाए, ऐसा किस तरह लगा आपको?
सर चूँकि मेरा टेम्परामेंट सिविल सर्विसेज की तरफ़ शुरू से ही था ट्वेल्थ तक। इसी इसी के वजह से सर मैंने बीटेक नहीं किया, इंजीनियरिंग लाइन में किसी ऑनलाइन में जाने के प्रयास भी नहीं किया। ग्रेजुएशन किया, नॉर्मल ग्रेजुएशन बीएससी। उसके बाद से सर मैंने अपना इस समय अभी तो ख़त्म कर दिया गया ऑप्शनल तो 2023 से, अभी तक मैंने ऑप्शन पढ़े हुए हैं। तो ये धीरे धीरे दिखाता है सर, आप किसी भी फील्ड में देखेंगे, चाहे टेंथ हो ट्वेल्थ हो, हर जगह अब सब बराबरी से हो रहा है और लड़कियों का मौका इस, अगर वो आ गया नहीं इसका मतलब उन्हें मौका दिया गया है।
जैसे परिवार में आप छोटी हैं या बड़ी हैं, आपको किस तरह भाई बहन में लगाव रहा, किस तरह से कितनी बहनें हैं, कौन भाई हैं?
एक भाई हैं, बड़े भाई हैं, मैं बीच में हूँ और एक छोटी सिस्टर है। और सबसे ही सर थोड़ा सा मतलब सब रहता है हंसमुख वाला, थोड़ी चहलकदमी टाइप से सब रहता है कि जब जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है उस तरह से भैया बनता था मेरा। जब एक बहुत सीनियर पेरेंट्स की ज़रूरत होती है तो भाई खड़ा होता है, और जब एक मतलब अपनी परेशानियाँ शेयर करनी है तो एक दोस्त की तरह भी काम करते हैं। तो मिला जुला है सर भाई बहनों का हमारा जो संबंध है बहुत अच्छा है।
कभी लड़ाई आपस में हुई कि नहीं?
वो तो सर सब में होती है हमारा पीटी किसी चीज़ के लिए, तो इस तरह से नहीं कि बहुत और किसी भाई बहन भी नहीं होती होगी, ये तो प्यार है सर।
सबसे ज़्यादा माता से दूर होना, माँ से मतलब माँ से लगाव बहुत रहता है, कैसा लग रहा था आपको माँ से इतने दिन दूरी बनाए रखे, कैसा रहा, माँ से किस तरह सपोर्ट रहा, माँ किस तरह याद करती थी, इसका थोड़ा बताइए।
सर बिल्कुल, जैसे मैं किसी त्यौहार पे नहीं आती थी तो उन्हें भी बुरा लगता था कि थोड़ा सा इमोशनल कि आज यहाँ इतनी सारी चीज़ें बन रही हैं और शादी में ये सारी चीज़ें हैं, आप नहीं आ पा रही हो, ये सारी चीज़ें। तो जितना दुख मुझे होता था सर उतना इन्हें भी होता था। लेकिन जब कभी ऐसा होता है ना कि आ, कभी किसी जगह पे पेरेंट्स को बहुत स्ट्रांग होना पड़ता है इमोशनली, और यहाँ पे क्या होता है सर आपको स्ट्रांग होना है, नहीं रे मैं ठीक हूँ, एकदम बढ़िया हूँ, तो आप उन्हें वो थोड़ा तसल्ली रहता है कि नहीं ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आप निकलना है तो उन्हें भरोसा जताया कि उन्होंने मुझसे खुद को दूर किया है, मैं उनसे दूर आई हूँ तो कुछ बनने के लिए आई हूँ सर।
हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को क्या कहना चाहेंगी जो पढ़ रहे हैं और वह जो इसमें हासिल कर रहे हैं मुकाम और रास्ते में लगे हुए हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे?
मैं यही कहूँगी कि अगर सपना देखा है, मुकाम पे पहुँचना है तो आप लगे रहिए, हार नहीं माननी है कि कैसी भी परिस्थितियाँ रहें, लड़ के झगड़ के हर इंसान अपने मुकाम तक पहुँचा है। बस हार नहीं मानी, किसी को जल्दी तो किसी को देर से मिलता है।
अच्छा, इसके बाद आगे क्या करने का इरादा है, जो यहाँ तक तो आप पहुँची गई हैं, हैं और उसके बाद क्या करेंगी, कुछ तैयारी वारी है?
बिल्कुल सर, अभी यूपीएससी के अटैम्प्ट हैं वो मुझे देने हैं। जी।
ये थी ज्योति चौरसिया जी जो बता रही थी। अब इनके पिताजी से हम थोड़ा सा बात करेंगे, क्योंकि ये उनका बहुत ही छोटी सी पान की दुकान है गोंडा में चला रहे हैं, और किस तरह से बेटी को कहाँ पहुँचाए ये भी बड़ी बात है, क्योंकि आने वाले टाइम में या अभी भी महंगाई इतनी है, जो भी है, कैसे इन्होंने पूरा किया, कैसे भेजा लड़की को, और हम जाने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका?
हेमचंद चौरसिया।
चौरसिया जी, ये बताइए, आप गोंडा के हैं नहीं लगभग, और आप गोंडा में रहकर किस तरह बेटी को पढ़ाया, किस तरह आगे बढ़ाया?
हमारा मूल निवास देवरिया जिला, ग्राम गड़ेर।
थाना भलुअनी के रहने वाला था वाला था। यहाँ आया, अपनी बिज़नेस किया, दुकान की, पान की दुकान कर रहा था। जब बच्ची इंटर में गई तो हमने इससे पूछा कि अब आप लाइन किस लाइन में पढ़ेंगे? तो इन्होंने अपनी बात रखी, मैं सिविल सर्विस में जाना चाहता हूँ। तो अगर हम कहें कि अगर आप में हिम्मत है तो मैं क्षमता दे रहा हूँ आपको, मैं समर्थन दे रहा हूँ।
आप भी शिक्षित है, आपका पूरा परिवार भी शिक्षित है, ऐसा है आपने मतलब मोटिवेट किया लड़की को और पहुंचाया। आप यहाँ के जो और माता पिता हैं उनको क्या कहना चाहेंगे जनपद गोंडा के?
उन माता पिता जी से यही कहूँगा कि पहले बच्चे का मूड देखिए कि किसमें पढ़ने का मूड है। अगर इस सर्विस में आ रहा है, सिविल सर्विस में, तो उसको आप समर्थन दीजिए और उसके ऊपर छोड़ दीजिए और बैकग्राउंड को आप संभालिए, आगे का ग्राउंड वो संभाले। मैं अपने उन माता पिताओं से यही कहूँगा।
ये थे चौरसिया जी जो बता रहे थे कि किस तरह से अपनी बेटी और अपने बच्चों को पढ़ाएं और किस तरह सपोर्ट करें, जो आगे बढ़ें, गोंडा का नाम रोशन करें, ज़िले का नाम नाम रोशन करें और यहाँ तक है जहाँ के ये मूल निवासी के वहाँ का भी नाम रोशन हुआ है। और मैं हामिद अली कैमरामैन तौफीक के साथ लाइव न्यूज़ 18 गोंडा।